Hello friends and dear students, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल pharmacy zone में। मैं हूं आशुतोष शुक्ला और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बी फॉर्म एट सेमेस्टर के सब्जेक्ट pharmaceutical marketing management के यूनिट सेकेंड के topic product branding, packaging and labelling decision के बारे में। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जो product के ब्रांड्स होते हैं, जैसे product जो भी मार्केट में आते हैं, अलग-अलग product अलग-अलग ब्रांड नेम से आते हैं, तो उनके ब्रांड नेम जो होते हैं वो कैसे डिसाइड किए जाते हैं, उनकी क्या कैटेगरीज होती है, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। सेम Packaging जिसमें हमारे product पैक किए जाते हैं, Packaging के क्या टाइप्स होते हैं उनके बारे में जानेंगे और क्यों Packaging की जाती है, उसके क्या बेनिफिट्स होते हैं और उसी के साथ साथ labeling के भी बारे में जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक। को शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड, जब भी कोई कस्टमर जो है, कोई भी कस्टमर अगर product को परचेस करता है, कोई भी कस्टमर है, आप ही हैं, आप किसी भी product को परचेस करते हैं तो उस product के लिए आप कुछ पेमेंट करते हैं, कुछ पैसा देते हैं। तो जो कस्टमर होता है वो केवल product ही परचेज नहीं करना चाहता, मतलब product ही परचेज नहीं करना चाहता का मतलब ये है कि इसको हम एक बहुत नॉर्मल और कॉमन एग्जांपल से समझते हैं। हम अगर मान लीजिए कोई बिस्किट परचेस करने जा रहे हैं तो आप क्या केवल एक बिस्किट ही परचे-, बिस्किट परचेस करने जा रहे हैं? तो इसका मतलब ये है कि हमें एक बिस्किट मिल जाए, हम चले आए, वो कोई सा भी बिस्किट हो, बिस्किट तो बिस्किट, बट ऐसा नहीं होता है। कस्टमर क्या कर, जब परचेस करने जाता है, आप जब बिस्किट परचेस करने जाते हैं तो उसके साथ जो भी हमारा product है, product के साथ कुछ हम वैल्यूज को भी परचेस करते हैं। वैल्यूज का मतलब क्या है कि वैल्यूज ऑफ सेटिस्फैक्शन, ऐसी वैल्यूज जो कस्टमर को satisfaction they. Satisfaction in terms of quality, ये सबसे पहला है कि कब कस्टमर कब सेटिस्फाई होगा, जब उसको क्वालिटी मिलेगी उस product में। जैसे अगर आप बिस्किट परचेस करने जा रहे हैं तो बिस्किट की जो भी क्वालिटी होनी चाहिए वो जब उस product में होगी तब हम क्वालिटी से सेटिस्फाई होंगे। Then उसके साथ साथ उसके लुक्स, उसके ब्रांड्स, क्योंकि ब्रांड से क्या होता है, एक इमेज मेंटेन होती है, एक सोशल स्टेटस मेंटेन होता है, और एक ये भी होता है कि ये कोई भी ब्रांड वैल्यू उसकी जो होती है वो ब्रांड तब बिल्डअप होता है जब उस product का क्वालिटी अच्छी होगी, उस product की एक मार्केट में वैल्यू मेंटेन होगी। सो, जो हमने यही कि कस्टमर केवल और केवल product नहीं कर, परचेज करता है, वो उसके साथ कुछ group of values product purchase करता है जो कि उस कस्टमर को जो ऐसी वैल्यूज जो सेटिस्फाई करें, जिसमें number of quality, number of components आ सकते हैं। तो अब हम देखते हैं कि कंपोनेंट्स ऑफ product पर्सनालिटी, मतलब एक product जो एक ऐसे कौन-कौन से पर्सनालिटीज हैं, कौन-कौन से कंपोनेंट्स हैं जो कि एक product की पर्सनालिटी को बिल्डअप करते हैं, एक ओवर और कंप्लीट package ऑफ product को बनाते हैं। तो वो है product इमेज। और product इमेज कैसे मेंटेन होगी? जब उस product की क्वालिटी बढ़िया होगी, उस क्वालिटी बढ़िया होने से product रिगार्डिंग कस्टमर सेटिस्फाई होगा, तो product इमेज। उसके साथ साथ branding, मतलब कि कोई एक product की इमेज बढ़िया होनी चाहिए, product इमेज बढ़िया होगी तो धीरे धीरे उसका एक ब्रांड वैल्यू बनती चली जाएगी। उसकी Packaging बढ़िया होनी चाहिए। Packaging बढ़िया होने से, क्योंकि कस्टमर जब product को परचेस करने जाता है तो जो उसको पहला अपीयरेंस जो वो दिखता है that is packaging. और आज के टाइम पे Packaging का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। इसको अभी हम आगे Packaging जब डिस्कस करेंगे तो वहाँ पे इसको भी देखेंगे। और उसके साथ साथ कुछ product ऐसे हैं जहाँ पे गारंटी मिल रही है या वारंटी मिल रही है, तो ये सब भी ऐसे कंपोनेंट्स हैं जो कि एक product की पर्सनालिटी को बिल्डअप करते हैं। Then labeling and positioning, product की पोजीशन क्या है, जो भी एग्जिस्टिंग मार्केट है, जिस भी मार्केट का product है उस मार्केट में उसके जो भी इस product से रिलेटेड, वैसे बिस्किट है तो बिस्किट से रिलेटेड जितने भी products अवेलेबल हैं अमंग ऑफ देम product की पोजीशनिंग कैसी और product पोजीशनिंग क्या होती है इसके बारे में हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं, तो उसको आप प्लेलिस्ट से जाके देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं Packaging के बारे में। तो हमने यहाँ पे यहाँ तक अभी ये देखा कि जो कस्टमर होता है वो केवल product को नहीं, उसके साथ साथ ग्रुप ऑफ वैल्यूज को भी परचेस करता है और कुछ ऐसे कंपोनेंट जो कि एक product की ओवरऑल पर्सनालिटी को मेंटेन करते हैं। अगर किसी product में ये सारे कंपोनेंट्स मौजूद हैं और अच्छे तरीके से मौजूद हैं तो वो product के मार्केट शेयर को इंक्रीज करेंगे।
सो packaging जो है, Packaging बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्टर है product के आइडेंटिफिकेशन का। तो जो product की Packaging होती है उसकी आज के टाइम पे जो product का आइडेंटिफिकेशन का मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर जो है दैट इज Packaging. एंड जो Packaging की इम्पोर्टेंस, Packaging का महत्व ये डे बाय डे इंक्रीज होता चला जा रहा है। आप ये देखें कि अभी जितने भी product मार्केट में अवेलेबल हैं, हो सकता है कुछ ऐसे products हों जिनकी क्वालिटी थोड़ी कम हो, but their packaging will be very good. तो Packaging क्यों बेहतर कि, कि कस्टमर जो है, जो ऐसे product जो कि Packaging के साथ मिलते हैं तो वहाँ पे पहले आपकी जो नज़र जाएगी, पहले जो आपको मिलेगा दैट इज Packaging. और अगर Packaging बढ़िया है, product पैकिंग बढ़िया है तो उसका अपीयरेंस बढ़िया होगा, यानी Packaging से product की अपीयरेंस पे भी इफेक्ट पड़ता है। और अपीयरेंस बढ़िया होगा तो आपको अपीयरेंस बढ़िया होने से कहीं ना कहीं वो हमारे माइंड पे एक इम्पैक्ट डालता है कि अगर इसकी Packaging, इसका अपीयरेंस बढ़िया है तो product भी बढ़िया ही होगा। सो ये packaging is a very important factor for importance and which importance is increasing day by day, and packaging is also used to making appearance elegant. जो हमारे, अ, Packaging है इसकी वजह से जो हमारी अपीयरेंस है वो प्रभावी बनती है। और एक इसमें इम्पोर्टेंट ये है कि जो भी कॉस्ट ऑफ Packaging है, जो Packaging के लिए ये ओनर्स को, मैन्युफैक्चरर को ये ध्यान रखने की ज़रूरत होती है कि cost of packaging not higher than cost of production. Packaging की जो कॉस्ट है ये प्रोडक्शन की कॉस्ट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, शुड नॉट हायर या should not greater than cost of production. Cost of packaging cost of production से हमेशा कम होनी चाहिए, अदरवाइज इससे क्या होगा कि जो product होगा, product की जो इन्वेस्टमेंट होगी वो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी और जिसकी वजह से उसकी एमआरपी भी बढ़ जाएगी, और एमआरपी बढ़ जाएगी तो फिर कस्टमर रीच से ये बाहर चला जाएगा। कस्टमर मतलब जो उस भी product की जो एग्जिस्टिंग मार्केट है उसकी एमआरपी से ज़्यादा चला जाएगा, तो कस्टमर इस product को फिर परचेस नहीं करते हैं। तो product packaging की जो कॉस्ट है वो प्रोडक्शन की कॉस्ट से हमेशा कम होनी चाहिए। और Packaging ऐसा होना चाहिए जो कि आपको आपके product को औरों से अलग करे, differentiate from others. Others means कि जो भी कंपटीटर्स ब्रांड मार्केट में अवेलेबल हैं, जो भी कंपटीटर्स के product मार्केट में अवेलेबल हैं, उनसे हमारे product की Packaging जो है वो अलग होनी चाहिए ताकि वो कस्टमर अटेंशन को अपनी तरफ गेन कर सके। एंड product का जो Packaging होता है, जो package होता है, that is a silent salesman होता है। ये साइलेंट सेल्समैन होता है। Product Packaging से मार्केट शेयर में बहुत ही इंक्रीज, बहुत ही इफेक्ट आता है क्योंकि वो इतने सारे फीचर्स प्रोवाइड करता है। अब हम देखते हैं what are the, what should be the properties of a packaging. एक Packaging जो होती है उसकी क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए, Packaging में क्या-क्या फीचर्स होने चाहिए। तो सबसे पहला, इट शुड बी प्रोटेक्टिव। जो हमारे package हैं, Packaging मटेरियल्स हैं, ये प्रो-, अ, प्रोटेक्टिव होने चाहिए। Packaging का मेन काम, ये सब तो एडिशनल फीचर्स हैं, बट जो Packaging का मेन काम है that is protection. Protection from mechanical shocks, protection from overweighting और प्रोटेक्शन मीन्स की हैंडलिंग की वजह से कई बार कहीं product गिर जाता है, ट्रांसपोर्टेशन में भी उसमें झटके लगते रहते हैं, तो इनसे प्रोटेक्शन मिलना चाहिए, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन होना चाहिए। तो first one is the packaging material या जो whatever the packaging will be use for the product that should be protective. And second one is convenient to handle, use करने के कन्वीनियंट होना चाहिए, यूज करने में आसानी होनी चाहिए। And then it should contain information, जो भी product रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो भी इस Packaging में होनी चाहिए। एंड अट्रैक्टिव होना चाहिए, क्योंकि अगर अट्रैक्टिव नहीं होगा तो कस्टमर अटेंशन गेन नहीं कर पाएगा। उसी के साथ साथ ये इको फ्रेंडली होना चाहिए। Packaging मटेरियल जो होंगे ऐसे नहीं होने चाहिए कि जो पोल्यूशन को कॉज करे। It should be durable, long lasting होना चाहिए, लाइट वेट होना चाहिए और इसकी जो डिज़ाइन है that should be simple, simple design होनी चाहिए। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि Packaging मटेरियल की होनी चाहिए, जिससे जो भी हमारा product का Packaging है that will be, uh, good, that will be elegant.
और नेक्स्ट हम देखते हैं कि प्रोसेसिंग क्या है, क्या प्रोसीजर है, किस तरीके से Packaging होनी, मतलब फाइनल Packaging कैसे, एक कंप्लीट जो Packaging हम मटेरियल यूज़ करते हैं वो कैसे बनता है। सबसे पहले हम उस Packaging के डिज़ाइन को तय करते हैं कि कैसा डिज़ाइन होना चाहिए जो कि अट्रैक्टिव हो, कंपटीटर अदर से हमें, अ, डिफरेंशिएट करे, उसमें इंफॉर्मेशंस भी हो। Then what are the size of Packaging, package, और साइज ऐसा होना चाहिए कि जिसमें स-, जो भी हम उसके अंदर product को पैक करने वाले हैं वो आसानी से आ सके, उनमें एक प्रॉपर स्पेस हो। और उसके साथ साथ कॉस्ट, और अभी पहले ही बताया कि जो कॉस्ट है product Packaging की वो बहुत हाई नहीं होनी चाहिए, प्रोडक्शन से हमेशा कम ही कॉस्ट होनी चाहिए। देन टेस्ट, और सब चीज़ें डिसाइड होने के बाद फाइनल Packaging की टेस्टिंग भी की जाती है कि ये जो भी हमारे डिज़ायर्स हैं उन पे ये सही रहेगा कि नहीं। जैसे अगर हम कोई लिक्विड डोजेस फॉर्म पैक कर रहे हैं तो वहाँ पे हम उसके लीकेज वगैरह की टेस्टिंग करते हैं। सॉलिड डोजेस फॉर्म के लिए कुछ हम पैकिंग कर रहे हैं तो वो हम ये देखते हैं कि सॉक्स वगैरह को वो बियर कर ले रहा है या नहीं। देन हम आ जाते हैं टाइप्स पे कि Packaging हमारे कितने टाइप्स के होते हैं। तो अलग-अलग तरीके के हम जहाँ पे Packaging पढ़ते थे तो प्राइमरी Packaging, सेकेंडरी Packaging, टैक्सरी, ये सारी अलग चीज़ें हैं। बट हम यहाँ marketing सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो marketing से रिलेटेड पढ़ेंगे, हम बिजनेस से रिलेटेड बात करेंगे यहाँ पे। तो उसके हिसाब से होता है डिस्ट्रीब्यूशन Packaging. डिस्ट्रीब्यूशन Packaging का मतलब कि हम यहाँ पे जो Packaging का यूज़ कर रहे हैं दैट इज फॉर डिस्ट्रीब्यूशन। जैसे हम कार्टन्स में product को पैक करते हैं, एक कार्टन में 100 डिब्बे किसी भी दवाओं के मान लीजिए, आ, पहले तो आप, आप देखें कि किस तरीके से दवाएँ पैक होती हैं। पहले दवाओं की जो पैकिंग होती है वो ब्लिस्टर Packaging या इस, आ, स्ट्रिप Packaging, उसके, उसे हम कहते हैं प्राइमरी। देन फिर सेकेंडरी की वो हमारा 10 पत्ते किसी भी, अ, product की, कि मान लीजिए हम सॉलिड डोजेस फॉर्म की बात कर रहे हैं तो 10 टैबलेट की एक स्ट्रिप और 10 स्ट्रिप का एक बॉक्स, फिर उस ब-, 10 स्ट्रिप को अलग पैक किया जाता है। फिर अब अगर उसे ट्रांसपोर्ट करना है, कहीं किसी स्टॉकिस्ट के पास भेजना है, तो product को हम कार्टन में पैक करते हैं कि 10 बॉक्स 50 बॉक्स का कार्टन, तो that is distribution Packaging. Then second one is consumer Packaging. पहला टाइप हो गया distribution, second one is consumer Packaging. Consumer Packaging का मतलब है कि जहां पे product से संबंधित इंफॉर्मेशन हो। Then identical Packaging, identical Packaging will use for the branded product. ऐसे product जिनकी एक ब्रांड इमेज बनी हुई है उनकी एक आइडेंटिकल, आइडेंटिकल पैकिंग होगी जो कि एकदम अलग होगी और that will reflect the brand image also.
Then multiple purpose packaging जो कि डिफरेंट डिफरेंट पर्पसेस के लिए यूज हो सकते हैं, and reuse packaging. Reuse packaging का मतलब है कि ऐसी Packaging जिनको हम दोबारा भी यूज कर सकें। तो ये Packaging के कुछ टाइप्स हैं। अब हम बात करेंगे Branding के बारे में कि जो भी product की Branding है वो ब्रांड क्या होते हैं। तो according to A M A medical association के अनुसार एक जो अ ब्रांड इज, जो product का एक ब्रांड होता है वो ब्रांड इज अ नेम, एक नेम होता है, एक टर्म होता है, एक सिंबल होता है या डिजाइन होता है, या इन दोनों का ही कॉम्बिनेशन हो सकता है। So according to A M A, a brand is a name, is a term, a symbol और अ डिजाइन और combination of symbol and design which is intended, which is intended to identify, जिसका यूज इसलिए किया जाता है, इसलिए ये सारे इसके नेम ऐसे रखे जाते हैं, टर्म, सिंबल या डिजाइन ऐसा रखा जाता है ताकि इस product को आइडेंटिफाई किया जा सके। That intended to identify the goods और सर्विसेज, जो भी product है या सर्विसेज है उनको आइडेंटिफाई किया जा सके। और इस ब्रांड नेम की वजह से, ये ब्रांड नेम जो है इस product को, ये जो गुड्स है इसको अदर से डिफ्रेंशिएट भी करें। अगर जिस भी कंपनी का product है, जिस भी कंपनी के गुड्स हैं, उसको अदर मार्केट में अदर जो कंपटीटर्स हैं उनसे डिफ्रेंशिएट करने का ना, आ, करने का काम भी किसके थ्रू होता है, ब्रांड के थ्रू होता है। अलग-अलग आप देखेंगे अलग-अलग कंपनियों के एक ही, मान लीजिए हम मॉलिक्यूल की यहाँ बात करते हैं दवाओं में, एसिक्लोफिनेक के जो एसिक्लोफिनेक मार्केट में एसिक्लोफिनेक प्लस पैरासीटामोल के आप देखेंगे इस मॉलिक्यूल के, या ये एक एग्जांपल, ऐसे कोई भी मॉलिक्यूल्स के बहुत सारे अलग-अलग कंपनियों के product आते हैं और they all are with the different brand names, but there should be an indication. यहाँ ऐसा दिखा रहेगा आपको डैश पी, इट मीन्स कि यहाँ पे पैरासीटामोल है with the combination of aceclofenac. तो जहाँ पे ये जो ब्रांड नेम होगा, अब आपको ब्रांड नेम से पता चलेगा ये फला कंपनी का product है, ये फला कंपनी का product है। या कई बार हम सिंबल से पहचान जाते हैं, जैसे आप कपड़ों में जाएं, वैन हुसैन, लुइस फिलिप, पीटर इंग्लैंड, अलग-अलग ब्रांडेड जो कपड़े आते हैं, उनको हम किससे पहचान लेते हैं? उनके लोगों से। तो brand name, brand is a name, term, symbol और symbol और डिजाइन और the combination of both which is intended to identify the goods और services of one seller and differentiate them to other. जो कि आपको ब्रांड नेम कभी भी आप देखेंगे कि नहीं भी दो कंपनियों को आप, दो कंपनियों का ब्रांड नेम आपको सेम नहीं मिलेगा। अब हम इसके टाइप्स की बात कर लेते हैं कि what are the types of brand. तो ब्रांड को डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड किया गया, उन हम सब के बारे में जानेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले ब्रांड जो ब्रांड है इनको marketing में चार कैटेगरीज में डिवाइड किया गया। पहला, on the basis of ownership, ownership के बेसिस पे ब्रांड को दो टाइप में डिवाइड किया गया, that is manufacturer brand and second one is manufacturer brand and second one is middleman brand. Manufacturer brand का मतलब ये है कि जो भी जो उस product की मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है उस वही marketing, marketing भी करा रहा है, मतलब कस्टमर को जो product मिल रहा है वो इसी के नाम से मिल रहा है, फाइनल कंज्यूमर तक जो product पहुँच रहा है वो इसी, क्योंकि आप ले, अभी जब हम आगे, आगे बात करेंगे labeling में, तो आप labeling में देखें वहाँ पे दिया रहता है manufactured by and marketed by, तो वहाँ पे मैन्युफैक्चरर ब्रांड ऐसे ब्रांड होंगे जहाँ पे ये दोनों ही सेम रहेंगे। और ये जो ब्रांड्स होते हैं जनरली जो एक कस्टमर का, अ, जो साइकोलॉजी के हिसाब से जो उसके दिमाग में चलता है कि इनकी क्वालिटी बढ़िया हो। एंड मिडिल मैन का मतलब कि there should be, uh, different manufacturer and different marketed, मतलब कि ये मैनु, ये जो ऐसे product होंगे जो marketing मतलब किसी और के द्वारा बनाए जा रहे होंगे, किसी और कम, बट marketing किसी और की होगी। Though on the basis of ownership, there are two types of brand. First one is manufacturer brand and second one is middleman brand. Then on the basis of market area, market area के बेसिस पे भी product <coughs> ब्रांड को क्लासीफाई किया गया। तो पहला लोकल ब्रांड। लोकल ब्रांड का मतलब जो एक किसी पर्टिकुलर एरिया में ही यूज हो रहा होगा, सेल हो रही होगी, उसे हम कहते हैं local brand. Then second one is regional brand. Regional brand का मतलब है कि मान लीजिए इंडिया में एक, इंडिया हमारी कंट्री है, एक इंडिया में, आ, इंडिया के अलग-अलग रीजन्स में किसी एक कंपनी के product जो है वो डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स में अलग-अलग ब्रांड नेम से यूज किए जा रहे हैं, तो that is regional brand. And रीजनल ब्रांड जो होंगे ये डिफरेंट रीजन्स में डिफरेंट ब्रांड नेम से। Then national brand, national brand ऐसे जो ऑल ओवर नेशन एक ही ब्रांड नेम से जाने जाएँगे। एंड इंटरनेशनल ब्रांड मतलब ये अलग-अलग कंट्रीज में एक ही ब्रांड नेम से जाने जाएँगे। तो as on the basis of market area brands are categorize in the four categories. First one is local brand, second one is regional, third one is national and fourth one is international brand. Then the on basis of number of products, number of product के बेसिस पे, आ, इसको फैमिली ब्रांड के, आ, फिर पहला जो कैटेगरी है on the basis of number of product, that is family brand. Family brand का मतलब जहाँ पे product, आ, जो कंपनी होगी, जो मैन्युफैक्चरर होगा, वो सभी product को एक ही ब्रांड नेम से यूज करेगा, एक ही ब्रांड नेम से जो से मार्केट में लाएगा, जो जिसे हम कहते हैं फैमिली ब्रांड। कि अलग-अलग जैसे कि किसी, अ, मान लीजिए टूथपेस्ट में है, टूथब्रश आ रहा है, उसके गार्गल्स आ रहे हैं, उसके पेस्ट आ रहे हैं, तो that will be family brand. And then individual brand, जहां उस कंपनी, उस ओनर के जितने भी ब्रांड्स होंगे, जितने भी products होंगे, दे विल सभी अलग-अलग सेपरेट ब्रांड नेम से होंगे। And then product line brand, product line brand का मतलब क्या है कि उस लाइन में जितने ब्रांड होंगे वो एक product लाइन में एक सिमिलरिटी होगी। जैसे कि, आ, हमने बात करा था पहले कि इलेक्ट्रॉनिक्स के हैं, या मान लीजिए हम इसमें दर्द के कैटेगरी में, ओ सॉरी, आ, ड्रग फार्मा की बात करते हैं, तो मान लीजिए पेन किलर्स आ रहे हैं, तो that will be that, that, they will be with the same brand name. और अगर हम कुछ, अ, एनाल्जेसिक एंटीपायरेटिक दे रहे हैं तो उनके कुछ नाम अलग होंगे। Then on the basis of use, use के बेसिस पे product को यहाँ पे हम देख लेते हैं on the basis of use, use के बेसिस पे product को तीन कैटेगरी में, फाइटिंग ब्रांड जहाँ पे कंपटीशन बहुत हाई होगा वहाँ पे product को ऐसे उनके लो प्राइसेस के साथ ऐसे, अ, कैटेगरीज के साथ उतारा जाता है। बट यहाँ पे फाइटिंग ब्रांड उन ब्रांड को कहाँ कहेंगे जहाँ पे प्राइजेस हाई होंगे। Then competitive brand and multiple brand. Competitive brand का मतलब कि यहाँ पे हम जो ऐसे ब्रांड नेम अपने रखेंगे जो हमारा नियरेस्ट कस्टमर, अ, कॉम्पिटिटिव होगा उससे रिलेटेड। तो ये हो गए हमारे ब्रांड किंग के बारे में और टाइप्स ऑफ ब्रांड। और ब्रांड्स को हमने पहले ही डिस्कस कर लिया कि इनका इम्पैक्ट क्या होता है।
देन आ जाते हैं हम labeling. तो labeling का ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के अकॉर्डिंग उन्होंने कहा, ड्रग एंड कॉस्मेटिक के एक्ट के अकॉर्डिंग कि जो भी ड्रग product होंगे, जो कॉस्मेटिक product होंगे एंड जो फूड products होंगे, they should be properly labelled. Properly labelled का मतलब ये है कि उनमें क्वांटिटी की पूरी डिटेल होगी, क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए गए हैं, उनकी यूज़ कैसे करना है, एक्सपायरी कब है, मैन्युफैक्चरिंग कब हुई है और किसने इसको manufactured by, marketed by, means product related जितनी भी इंफॉर्मेशंस होंगी वो सभी इस लेबल्स में होंगी। अगर product की कुछ प्रिकॉशंस हैं तो they should also be there in the label. So guys, ये था आज का हमारा topic product packaging, branding and labeling decision. इस टॉपिक के पीडीएफ नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से मिल जाएंगे। Thank you very much.